ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में कल रिलीज होने वाले तीन तरह के इंपॉर्टेंट टिकट्स के बारे में जानेंगे। सबसे पहला अंग प्रदक्षिणा टिकट्स, दूसरा Srivani trust donation tickets और तीसरा सीनियर सिटीजन Physically Challenged और मेडिकल कंडीशन के जो कोटा में रिलीज होते हैं टिकट्स, उन्हें भी कल रिलीज किया जा रहा है। तो तीन तरह के टिकट्स कल रिलीज हो रहे हैं। वन बाय वन जाते हैं, कौन से टाइम में रिलीज हो रहे हैं, साथ ही क्या क्राइटेरिया है इन टिकट्स की। सबसे पहला जो टिकट रिलीज हो रहा है वो है अंग प्रदक्षिणा टिकट्स 23 अक्टूबर सुबह 10 बजे। ये टिकट्स जनवरी महीने के लिए रिलीज हो रहा है। ये टिकट्स बिल्कुल फ्री टिकट्स है। एक मोबाइल से मैक्सिमम दो लोगों के लिए टिकट्स बुक हो सकते हैं। यहाँ ध्यान दे, जनवरी 10 से जनवरी 19 तारीख तक अंग प्रदक्षिणा टिकट्स को नहीं रिलीज किया जाएगा क्योंकि एकादशी का टाइम है जनवरी 10 तारीख से लेकर जनवरी 19 तारीख तक। तो इन 10 दिनों तक अंग प्रदक्षिणा टिकट्स को होल्ड में रखा जाएगा। साथ ही सारे प्रिविलेज्ड दर्शन को भी होल्ड में रखा जाएगा, जैसे इन्फेंट दर्शन, एनआरआई दर्शन, आर्जित सेवाएं, आर्मी दर्शन और सीनियर सिटीजन के टिकट्स। इन सभी टिकट्स को होल्ड में रखा जाएगा, यानी इन सभी दर्शनों को होल्ड में रखा जाएगा पूरे 10 दिनों तक। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ टिकट्स जो कल रिलीज हो रहे हैं जनवरी के लिए। Next set of tickets Srivani trust donation tickets हैं जो कि वीआईपी ब्रेक दर्शन के अंतर्गत आते हैं और ये टिकट्स जनवरी महीने के लिए कल यानी 23 अक्टूबर को सुबह 11 बजे रिलीज हो रहा है। Srivani trust donation tickets offline में भी मिलते हैं। ऑनलाइन में और ऑफलाइन में क्या फर्क है उसे जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Srivani trust donation tickets पर पर्सन यानी एक व्यक्ति का 10,500 का टिकट होता है, जिसमें 10,000 का डोनेशन होता है और 500 रुपीज का दर्शन टिकट होता है। एक मोबाइल से मैक्सिमम 9 मेंबर्स के लिए टिकट्स बुक हो सकते हैं। कैसे बुक कर सकते हैं, क्या पूरी प्रोसेस है, उसकी डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ ध्यान दें, ऑनलाइन में जो Srivani trust donation tickets है वो एकादशी के लिए भी रिलीज होंगे, क्योंकि Srivani trust donation tickets को होल्ड में नहीं रखा जाता है। तो मोस्टली टेंथ जनवरी से लेकर नाइनटीन्थ जनवरी तक Srivani trust donation tickets आपको अवेलेबल हो सकते हैं। हालांकि ये कल ही पता चलेगा, लेकिन मोस्टली अवेलेबल हो सकते हैं। Srivani trust donation tickets जो ऑनलाइन में रिलीज होते हैं एकोमोडेशन के साथ रिलीज होते हैं, यानी इनका अलग से एकोमोडेशन का कोटा भी रिलीज किया जाता है, लेकिन सिर्फ थाउजेंड रुपीज के रूम्स को ही रिलीज किया जाता है श्रीवानी ट्रस्ट डोनर्स के लिए। उसकी भी क्या प्रोसेस है आप उसे भी जान सकते हैं। यहाँ खास बात यह भी है कि आप एक बार दर्शन टिकट को कैंसिल कर सकते हैं, यानी रीशेड्यूल कर सकते हैं। एक मौका आपको मिलता है कि किसी कारणवश अगर आप जिस दिन भी आपका दर्शन है उस दिन नहीं जा पा रहे हैं तो आप उसे रीशेड्यूल कर सकते हैं। और एक ऑफर ये भी है कि 10,000 आप डोनेट करके 365 डेज जब भी आपका डोनेशन का डेट होता है उससे एक साल के अंदर अंदर आप कभी भी दर्शन टिकट को बुक कर सकते हैं, जब भी संस्थान रिलीज करता है दर्शन टिकट्स को Srivani trust donors के लिए। अब समझते हैं ऑफलाइन में Srivani trust donors tickets कहाँ मिलते हैं। ये टिकट्स tirupati एयरपोर्ट में मिलते हैं, फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस के आधार पर मिलते हैं, यानी आपको बोर्डिंग पास दिखाना पड़ता है। स्पेसिफिकली लगभग 100 टिकट्स tirupati एयरपोर्ट में मिलते हैं। जितनी जल्दी आप उस काउंटर तक जाते हैं उतनी संभावना होती है आपको इन टिकट्स को मिलने की। यहाँ ध्यान दें, आप जिस भी दिन जा रहे हैं उस दिन का टिकट आपको नहीं मिलता है, अगले दिन का दर्शन टिकट आपको मिलता है। यहाँ पर एक और चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बोर्डिंग पास आपको लेना होता है, आधार कार्ड का जेरोक्स भी आपको अटैच करना होता है और एकोमोडेशन आपको ऑफलाइन में स्पेसिफिकली Srivani Trust डोनर्स के लिए नहीं मिलता, आपको ऑनलाइन में ही ये फैसिलिटी उपलब्ध है। अदरवाइज आप अगर ऑफलाइन में Srivani Trust डोनर्स के थ्रू जाना चाहते हैं तो आप नॉर्मली जिस तरह से सीआरओ ऑफिस में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है वैसे ही आप रूम बुक कर सकते हैं। और tirupati में ऑफलाइन में सिर्फ विष्णु निवासम में ऑफलाइन के पद्धति में रूम्स अवेलेबल हैं, आप वहां पर भी रूम्स बुक कर सकते हैं। ऑफलाइन में Srivani trust donors tickets Tirupati airport के अलावा tirumala में गोकुलम गेस्ट हाउस के पास भी आपको Srivani Trust डोनर्स tickets मिलते हैं, आप वहां पर भी ट्राई कर सकते हैं। अगला जो टिकट है वो है सीनियर सिटीजन, Physically Challenged और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए टिकट। इन तीन कैटेगरी को एक ही में रखा जाता है। सारे फ्री टिकट्स हैं, आप अपने साथ एक सहायक को ले जा सकते हैं। सहायक का भी टिकट यहाँ पर बिल्कुल फ्री होता है। तो एक मोबाइल से मैक्सिमम दो लोगों के लिए बुकिंग होती है और क्योंकि ये फ्री टिकट्स हैं लगभग पाँच मिनट में सारे टिकट्स खत्म हो जाते हैं। तो जनवरी महीने के लिए यानी एकादशी के दस दिनों को छोड़कर, यानी जनवरी टेंथ से लेकर जनवरी नाइनटीन्थ तक जो टेन डेज का टाइम होता है उस डेट्स को छोड़कर बाकी सारे दिनों के लिए इन टिकट्स को रिलीज किया जाएगा अक्टूबर ट्वेंटी थर्ड यानी कल दोपहर तीन बजे। सीनियर सिटीजन, Physically Challenged और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए कुछ सर्टिफिकेट्स को अपलोड करना होता है, कुछ क्राइटेरियाज है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। 65 इयर्स एंड अबव वालों को ही सीनियर सिटीजन के कैटेगरी में रखा जाता है और एक ही स्लॉट होता है और वो होता है दोपहर तीन बजे। यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट के साथ साथ आधार कार्ड को भी अपलोड करना पड़ता है। इसके साथ साथ मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों को मेडिकल सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ता है अपने आधार कार्ड के साथ। उन्हें 65 इयर्स एंड अबव होने की आवश्यकता नहीं है। और तीसरा, Physically Challenged व्यक्तियों के लिए जो टिकट्स होता है उसमें स्टेट या सेंट्रल द्वारा डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ता है। 20% एंड अबव डिसेबिलिटी वाले व्यक्तियों को ही Physically Challenged कैटेगरी में अलाउ किया जाता है। यहाँ पर भी उन्हें 65 इयर्स एंड अबव होने की आवश्यकता नहीं है। सहायक के तौर पे सिर्फ स्पाउस यानी हस्बैंड है तो वाइफ, वाइफ है तो हस्बैंड। इसके अलावा 50 साल से ऊपर अगर आपके ब्लड रिलेशन में कोई रिलेटिव हैं तो उनका भी आप डिटेल्स भर कर सहायक के रूप में ले जा सकते हैं। एक बार आप ट्राई करें इस तरह से। इसके साथ साथ 12 साल से कम उम्र के बच्चों को भी आप ले जा सकते हैं क्योंकि उनका कोई टिकट नहीं होता है तो आप उन्हें अपने साथ ले जा सकते हैं। अगर कोई भी आपके साथ नहीं है तो श्रीवारी वॉलंटरी सेवक होते हैं, वे आपका ख्याल रख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से रख सकते हैं। व्हील चेयर की भी फैसिलिटी आपको राम बगीचा बस स्टैंड में, साथ ही टेम्पल के आसपास भी मिल जाता है। इसके साथ साथ सीनियर सिटीजन, Physically Challenged और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए अलग से हॉल होता है जहां पर उन्हें बैठाया जाता है। खाने पीने की व्यवस्था होती है, चाय कॉफी की व्यवस्था होती है। दर्शन होने के बाद सहायक ही यानी वॉलंटरी सेवक ही उनके रिलेटिव्स तक उन्हें पहुंचा देते हैं। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लगभग एक घंटे में दर्शन हो जाता है। बहुत नज़दीक से दर्शन नहीं होता है, लेकिन एक घंटे में आपका आराम से दर्शन हो जाता है। ध्यान दें, सीनियर सिटीजन, Physically Challenged और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए कोई भी Offline tickets अवेलेबल नहीं है। ये सिर्फ आप ऑनलाइन में ही बुक कर सकते हैं या नॉर्मल लोगों की तरह आप ऑफलाइन में टिकट्स ले सकते हैं, लेकिन अलग से कोई लाइन आपको नहीं मिलती है। तो इस बात की जानकारी रखें। मैक्सिमम ऑनलाइन टिकट्स बुक करने की कोशिश करें जिससे कि कोई भी असुविधा आपको ना हो। इन सभी टिकट्स को किस तरह से बुक किया जा सकता है, वीडियो ऑलरेडी बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जरूर चेक कीजिएगा। आशा करती हूँ ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे होंगे। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छे लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।